जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि लेवल वन और लेवल टू दोनों पे जो भी प्रोविजनल परिणाम है, जो भी ज्वाइनिंग है, वो सारी चीज़ें हैं वो रोक दी गई है। और आप सबने आज सारी चीज़ों पे कयास लगाए जा रहे थे। जैसे ही ये ट्वीट देखा चेयरमैन साहब का, उसके बाद में सबकी जो उम्मीदें थे वो टूट चुकी है। इस वीडियो को पूरा देखना, हम इन सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे कि किस प्रकार से ये चीज़ें हो रही है और एक्चुअल में वजह क्या है ये सारी चीज़ें होने की, लेवल वन लेवल टू दोनों की। तो जो भी वीडियो देख रहे हो आप अंत तक जरूर देख के जाना, जिससे आपके वो जो चीज़ जो एक्चुअल में जो इस भर्ती के साथ हो रही है वो आप समझ सको। और वीडियो को सभी जगह शेयर भी ज़रूर करना, वो भी आप सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि इस समय सबसे ज़्यादा अगर कोई परेशानी झेल रहा है वो झेल रहा है तैयारी करने वाले स्टूडेंट, और जिन्होंने इतनी मेहनत करके सिलेक्शन पाया और उसके बाद में ज्वाइनिंग नहीं मिल पा रही। आप सब के जो साथी हैं उनको, बहुत सारे साथियों को ज्वाइनिंग मिल चुकी है, उसके बाद में आपके परिवार में, समाज में, सोसाइटी में सारी चीज़ें हैं वो हमें सुनने को भी मिलती है, वो भी सारी चीज़ें इसमें शामिल होती है। तो वीडियो को ज़रूर देखना। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, टेलीग्राम ग्रुप से हमसे ज़रूर जुड़े। आपके जो विचार है वो आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हो, मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज करके दे सकते हो, टेलीग्राम पे दे सकते हो, और साथ ही साथ मेरे को ट्विटर पे भी आप फॉलो कर सकते हो, जिसमें आपको द vikash choudhary के नाम से आप सर्च करोगे तो आ जाएगा। देखो, अब हम बात करें लेवल वन और लेवल टू दोनों के लिए। कुछ चीज़ें कल से मार्केट में थी कि लेवल वन और लेवल टू दोनों एक ही चीज़ है, अगर लेवल वन पे स्टे हटेगा तो लेवल टू का काम हो पाएगा। तो सबसे पहले तो इस भ्रमित चीज़ को मैं कह देता हूँ, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। लेवल टू का अलग मामला है, लेवल वन का अलग मामला है, बस भर्ती एक है अपनी, हम एकजुट भी रहना चाहिए, ये भी मैं कह देता हूँ। तो लेवल वन का तो सीधी सीधी सी स्पष्ट सी बात है जो आपके सामने है कि लेवल वन पे कुछ क्वेश्चन पे रिट लगी हुई थी, उन पे सुनवाई है। अब बात ये थी कि कोर्ट से सुनवाई की जो डेट है वो फर्स्ट वीक में ली जाएगी जनवरी के, लेकिन वो फर्स्ट वीक निकल रहा है, नहीं ली जा रही। उसके अलावा बात ये थी कि इस चीज़ को लेकर बोर्ड है वो सहयोग करेगा आपका, तो बोर्ड की तरफ से आपने देख ही लिया होगा, आज चेयरमैन साहब उन्होंने बोल भी दिया स्पष्ट कि हम जो है, हमने जो भी उत्तर वगैरह जो हमने दिए हैं या जो भी सारी चीज़ें हैं वो हमने सही दिए, और हम हर तरीके से इस चीज़ को डिफेंड करेंगे, चाहे समय लग सकता है कितना भी। तो मेरी सबसे बड़ी गुजारिश तो यही है, देखो मैं ना तो इस चीज़ का पक्ष धरूँ, आप सबने अगर आप हमसे जुड़े रहते हो तो मेरा हमेशा ये मानना होता है कि जिसने मेहनत की है और जो ज्वाइनिंग के काबिल है उसको ज्वाइनिंग हमेशा उसकी कभी नहीं रोकनी चाहिए। जब ये भर्ती की जो याचिकाएं लग रही थी उस टाइम भी मैंने ये कहा था कि भर्ती रोकने का प्रयास है वो बहुत लोग करेंगे।
आप सबने अगर मेरे से लगातार जुड़े रहते हो तो आपने देखा भी होगा, कोई भी जो भी भर्ती आती है उसके बारे में मैं हमेशा पॉजिटिव वे में रहने की कोशिश करता हूँ। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी होना हो, जो भी करना है, बोर्ड है वो जल्दी करे, क्योंकि आप सबने जो झेला है, जो सब आपके साथ हो रहा है, वो किसी को ना तो कोई समझ सकता है और ना कोई समझने वाला है। तो बात यह है कि भी आप अगर डिफेंड भी कर रहे हो तो अपने डिफेंड करिए क्वेश्चन को अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास उचित प्रमाण है तो बिल्कुल डिफेंड कीजिए और अच्छे तरीके से कीजिए। फिर ये ना हो कि जब भी सुनवाई हो, पहली बात तो ये कि आप सुनवाई की डेट लीजिए जल्दी से जल्दी। आपकी वजह से एक साल से ऊपर से स्टूडेंट है वो एक साल होने को हो जाएगा इस प्रकार से अगर चलता रहा तो। तो स्टूडेंट है वो मार झेल रहे हैं। इसके लिए आप सबसे बड़ी बात तो सबसे जल्दी सुनवाई लो। उसके बाद जब आप पैरवी करने जाओ तो इस प्रकार से करने जाओ कि उस एक हियरिंग के अंदर आप अपना वो मैटर है वो निकाल करके ले आओ। सबसे बड़ी बात तो ये है। उसके अलावा अगर आपसे ये नहीं हो पा रहा है तो एक आप चांस ले सकते हो कि जिनकी नियुक्तियां, जैसे नियुक्ति आदेश वगैरह हो चुके थे, उनको नियुक्तियां दे दो। या फिर ये तो आप, आपको भी पता है कि आठ नौ क्वेश्चन है जिन पे REET लगी है और उनमें से ज़्यादातर जो अच्छी सुनवाई जिन पे हुई है वो दो से तीन क्वेश्चन है। तो दो से तीन क्वेश्चन का मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप मान लें, हम एक तरीके से उल्टी हुए माने, हम एक गलत विचारधारा मान लें या जो भी मान लें कि अगर चेंज भी होते हैं तीन क्वेश्चन तो छः नंबर होते हैं एक तरीके से मान सकते हो। तीन क्वेश्चन के ही तो नंबर हो रहे हैं ना, दो तीन, ये इन्हीं पे मेन बहस हुई है और उनमें से चेंज होने की संभावना है अगर होगा तो। देखो मैं ये नहीं कह रहा होगा नहीं होगा इस चीज़ पे मैं, क्योंकि दो पक्ष होते हैं। देखो मैं ये कहूँगा कि चेंज नहीं होंगे तो जो चेंज करवाना चाहते हैं वो उनको बुरा लगेगा, और मैं ये कहूँ नहीं चेंज होंगे तो जो चेंज नहीं करवाना चाह रहे उनको बुरा लगेगा। तो इस चीज़ में मैं ये कह रहा हूँ कि जो चीज़ है वो आप दो से तीन क्वेश्चन के जो पर मार्क हो रहे हैं उनको छोड़ करके जिनके ज़्यादा नंबर है उनको ज्वाइनिंग तो कम से कम दो। अब जैसे किसी के दस नंबर ज़्यादा है, पंद्रह नंबर ज़्यादा है, उनको ज्वाइनिंग तो दो कम से कम, क्योंकि उनको तो फ़र्क इसके बाद भी, भी नहीं पड़ेगा उनके सिलेक्शन पे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि इस प्रकार से बीच का रास्ता निकाल करके और बोर्ड को काम करना चाहिए। उसके अलावा हम बात कर लेते हैं लेवल टू की भी। लेवल वन पे भी कुछ चीज़ों पे हम बात करूंगा, वीडियो को छोड़ना मत यहीं से। अब लेवल टू का क्या मामला है, आपने देखा होगा कि लेवल टू के रिजल्ट की समीक्षा के लिए बोर्ड को बोला गया था कि आप रिजल्ट को दोबारा से रिव्यू कीजिए। तो बोर्ड इसमें कहना है, इसके लिए बोर्ड को कमेटी गठित करना था, लेकिन बोर्ड ने कमेटी गठित नहीं की और बोर्ड ये चाह रहा है कि हम डीबी कोर्ट जाएंगे और डीबी कोर्ट जा रहा है, लेकिन बोर्ड को ये काम फटाफट से करना चाहिए। और डीबी कोर्ट भी जाए ना तो अपने पैर भी इस प्रकार से रखे कि इसको भी ये जो मामला है ना इसको उलझाए ना रखें, फटाफट से ये काम करवाना चाहिए और फटाफट से काम करवाना चाहिए। और जो भी रास्ते अगर निकल सकते हैं, अल्टरनेट अगर कुछ चीज़ निकल सकती है ना तो वो बोर्ड को अपनाना चाहिए। इस प्रकार से ये मैसेज दे देना कि कितना भी टाइम लग सकता है, हमारी ये चीज़ें हाथ में नहीं है, हमने याचिकाएं नहीं लगाई है, आप लोगों ने बेशक याचिकाएं नहीं लगाई है, लेकिन जो रायता फैलाया है वो भी आपने फैलाया, वो भी आप, आपके जो एक्सपर्ट है वही है, यह स्टूडेंट की कोई भी गलती नहीं है।
आप गलती करके वापस अगर स्टूडेंट कोई चीज़ को डिफेंड करता है तो उसको आप कहते हो कि यार आपकी गलती है, तो यह सबसे बड़ी भूल है। तो REET लेवल 2 का ये मामला है। अगर इस पर अगर पैरवी अच्छे से करके ये काम करवा लेता है बोर्ड तो हो सकता है कि राहत भी मिल जाए। और दूसरी बात जो मैंने कहा है कि जिनके बहुत अच्छे मार्क है उनको आप ज्वाइनिंग दे करके और ये सारी चीज़ों को हटा देना चाहिए। अब बात ये आती है कि आप लोग क्या करोगे, क्योंकि बोर्ड अध्यक्ष ने तो स्पष्ट कर दिया कि मेरे पास ना तो कॉल करें आप, ना कुछ भी जो भी आप एक्टिविटी करें वो ना करें। तो सबसे बड़ी बात है, देखो एल वन के भी काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं और एल टू के भी काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं, जिसमें एल टू में प्रोविजनल हो गए, एल वन में प्रोविजनल हो गए, एल एल टू की हम बात करें स्पोर्ट्स कोटे के हो गए, एल वन के भी स्पोर्ट्स कोटे के हो गए। साथ ही साथ जो विडो महिलाएँ हैं, तलाकशुदा महिलाएँ हैं, उसके अलावा हम बात करें और भी बहुत सारे प्रकार के जो रिजल्ट है वो भी इसमें शामिल है। तो होना क्या चाहिए, उनको एकजुट होकर के काम करना पड़ेगा। लेवल वन लेवल टू को एक साथ मिल करके कोई चीज़ को करना पड़ेगा आगे रूपरेखा बना करके। साथ ही साथ हम बात करें वेटिंग के, आप बात करते हो तो वेटिंग है वो तभी आ पाएगी जब परिणाम एक बार के लिए तो प्रोविजनल परिणाम वगैरह तो सारी चीज़ें आएँ, उसके बाद ही तो आगे की प्रक्रिया हो पाएगी। तो सबसे बड़ी बात है रिजल्ट आ जाना, रिजल्ट आने के बाद में वेटिंग आएगी। तो जो भी वेटिंग को लेकर भी इंतजार कर रहे हैं ना, तो वो पूरा पूरा सहयोग दें जो प्रोविजनल के आपके साथी हैं उनको। जैसे उधर स्टेट वाले जो बच्चे हैं वो भी काफ़ी परेशान हैं, उनको भी नहीं हो रहा। साथ ही साथ जो एडिशनल वाले हैं उनका भी एक तरीके से रोका गया है सारी चीज़ें, ना तो कोई फैसला दे रहे हैं ना ही कोई आगे की प्रक्रिया बता रहे हैं। तो वो सारी चीज़ें अगर आप मिल कर के इसमें आप कोई काम करते हो तो हो सकता है राहत मिल जाए, अन्यथा तो बोर्ड की ये परंपरा है कर्मचारी चयन बोर्ड की कि ये हमेशा से जितनी भी भर्ती करवाई है, आप इतिहास उठा के देख लेना, जितनी भर्तियां करवाई है उसमें लास्ट में यही करते हैं ये, और ये चीज़ें चलती रहती है और इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कितना टाइम लगा है। आप वीडियो को देख लेना, पहले वाली जो भर्ती थी उसमें देख लेना, पटवारी में देख लो, कोई भी भर्ती कंप्यूटर वाली देख लो, जो मन करे वो भर्ती देख लो, सारी की सारी है वो कोर्टों में जाती है और आराम से जो भी बच्चे हैं वो रुकते हैं, उनकी बहुत ज्वाइनिंग रुकी रहती है। तो आप पे डिपेंड करता है कि आप इसमें क्या करते हो, क्योंकि नई नई गवर्नमेंट बनी है वो भी ध्यान नहीं दे रही। तो आप देख सकते हो, आपको अगर एल वन एल टू के दोनों साथी अगर मिलके कोई काम करें और जितनी भी सारी चीज़ें ना, समस्या एक ही, अगर भर्ती रनिंग में आती है तो ही आपका काम हो पाएगा। तो सबसे बड़ी चीज़ इसमें क्या, चाहे वो वेटिंग वाले हो कोई भी आपकी अगर समस्या, तो सबसे बड़ी बात है भर्ती रनिंग में आना। तो इस भर्ती को रनिंग में लाने के लिए दोनों को एक होना पड़ेगा और इसके लिए काम करना पड़ेगा। बाकी आपके कमेंट आप मेरे को लिख सकते हो, जो भी आपके सुझाव हैं मेरे को व्हाट्सएप पे आप लिख सकते हो, जो भी इन चीज़ों से संबंधित अगर अच्छी जानकारी रखता है ना तो मेरे को प्रॉपर मैसेज करके बता सकते हो। और हम आगे के लिए अगर आपको एक प्लेटफॉर्म चाहिए तो मैं ग्रुप भी बना दूंगा, लेकिन उसके लिए सबसे पहले जो सीरियस जो स्टूडेंट ना वो होने भी तो चाहिए। हम पोस्ट डाल देते हैं, मैं ट्विटर पे भी डालता रहता हूँ और वैसे भी डालता रहता हूँ, लेकिन आपका जो उत्सुकता है वो इसमें दिखती नहीं है कि हम कुछ काम करें, घर बैठे हम इस भर्ती को आगे करवाना चाहते हैं, तो ये हो नहीं पाता। तो निश्चित रूप से आप जो भी आपके विचार हैं, जो भी आप करना चाह रहे हैं, जो भी आपके पास जानकारी है वो ज़रूर हम तक पहुंचाएं। और वीडियो को अच्छा लगा हो आपको तो लाइक कर देना और एक बार सब जगह शेयर ज़रूर कर देना, जिससे इस भर्ती से जुड़े स्टूडेंट के पास पहुंच सके। ये काम ये नहीं कर पाते हो, शेयर ज़रूर कर देना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।